तो दोस्तों, घर के कबाड़ से मैंने बनाया एक 4K projector, जिसे बनाना बेहद ही आसान है। बस आपको बिना स्किप करे इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है। तो मैं हूं adi experiment, जो आपके लिए इस तरीके के नए नए चोचले लेकर आता रहता है टाइम टू टाइम। तो भाई लोगों, काम की बात सुन लीजिए। projector के अंदर केवल और केवल एक ही चीज इंपॉर्टेंट होती है, वो होता है उसका लेंस, जिसके ऊपर पूरा projector ही दोस्तों वर्क करता है। तो projector एक्चुअल में वर्क क्या करता है? projector के अंदर एक डिस्प्ले लगी होती है, उसे आप smartphone भी बोल सकते हैं। उसके आगे एक लेंस लगा होता है जो कि मेरे हाथ में है। तो वो डिस्प्ले इस लेंस के पीछे लगी होती है, जिसके कारण इस लेंस के अंदर से उस डिस्प्ले की लाइट पार होती है, जिसकी वजह से आपकी वॉल के ऊपर ये डिस्प्ले शो होती है। तो इस तरीके से कुछ मैकेनिज्म होता है जिसे आप इजिली घर के अंदर भी बना सकते हैं। तो ये लेंस आपको कहाँ मिलेगा दोस्तों? ये लेंस मैं दिल्ली से लेकर आया था ऑफलाइन मार्केट से। अगर कहीं ऑनलाइन अवेलेबल हुआ तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी दोस्तों, इस लेंस को projector के अंदर होल्ड करने के लिए मैंने कुछ इस टाइप का गोल सर्किल का प्लास्टिक का कुछ लिया है। तो इस टाइप से आप कुछ भी ले सकते हैं दोस्तों, पीवीसी प्लास्टिक के पाइप से भी आप कुछ बना सकते हैं। बाकी इस लेंस को हम घर पर ही कैसे बना सकते हैं उसका भी मैं आपको सॉल्यूशन दे दूंगा आने वाली नेक्स्ट वीडियो में। अगर इस वीडियो पर अच्छे खासे आपने लाइक कर दिए तो दोस्तों इसका लेंस मैं आपको होममेड तरीके से बनाकर दिखा दूंगा। अब दोस्तों हम अपने projector की बॉडी किस चीज से बनाएंगे? दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने तीन चार तरीके से आपको बता दिया है। यहाँ पर एक एमडीएफ बोर्ड है मेरे हाथ में, जिसकी हेल्प से आप इसकी बॉडी को बना सकते हैं। यह आपकी लोकल मार्केट में इजिली आपको मिल जाएगा। दूसरा ऑप्शन है दोस्तों, आपके पास इस टाइप का कार्टून बॉक्स तो होगा ही, इसकी मदद से भी आप इसका बॉक्स बना सकते हैं। और इसके अलावा आप पीवीसी प्लास्टिक के पाइप का भी यूज कर सकते हैं उसको फ्लैट करके। नेक्स्ट दोस्तों, इस टाइप की अगर आपके पास वुड हो तो इस वुड से बढ़िया तो कुछ है ही नहीं, तो मैं इसका ही यूज करने वाला हूँ। So this video is sponsored by Altium dot com. यहाँ पे आप लोग किसी भी टाइप का स्कैमिंग बना सकते हैं, PCB डिजाइन कर सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो इजी टू यूज है और इस सॉफ्टवेयर पर आप गर्बर फाइल, बूम फाइल कुछ भी डिजाइन कर सकते हैं। Altium is now included with Altium 365 in one licence. Altium 365 software के अंदर आप वर्ल्ड वाइड कहीं पर भी अपने प्रोजेक्ट को वेब पर शेयर कर सकते हैं और उसका फीडबैक हैंड टू हैंड ले सकते हैं। और इतना ही नहीं, ऑक्टोपार्ट, यहाँ पर आपको हर एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट मिल जाएगा जो कि बहुत ही ज्यादा हाई क्वालिटी में होगा। यहाँ से आप उसे खरीद कर अपने प्रोजेक्ट्स में यूज कर सकते हैं। तो इस सॉफ्टवेयर के ट्रायल को यूज करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें। सो गाइज, यहाँ पर आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पर कट कर लिए हैं उस वुड पर से ही। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी डायमेंशन यहाँ पर मैंने लिख दी है, क्या क्या डायमेंशन इनकी रहने वाली है, सब कुछ चीज़ यहाँ पर आपको लिखी हुई दिख जाएगी। सिंपली आप इनका स्क्रीनशॉट लेकर दोस्तों आप इनको कट कर सकते हैं अपनी बॉडी को, या फिर दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा आपका जो फ़ोन है पहले उसके हिसाब से आप देख लेना आपका जो फ़ोन है कितनी दूरी से दोस्तों फोकस कर रहा है, फिर उसके हिसाब से आप इस बॉक्स की डायमेंशन को एडजस्ट करना, उसी हिसाब से आप इसका बॉक्स बनाना।
तो अगर आपके पास सेम ऐसा ही लेंस है जैसा मेरे पास है तो आप सेम डायमेंशन का बॉक्स बना सकते हैं इसके लिए। तो सारे ही डायमेंशन मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं, आप सिंपली इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने स्पीकर के लिए कुछ होल्स किए हैं। बाकी अब मैं जल्दी से इन सारे ही पीसेस को इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, चिपका देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर कंजूसी नहीं करिएगा। तो दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो मुझे काफ़ी पुराने टाइम से फॉलो करते होंगे और मेरी वीडियोस को देखते होंगे। उनको पता होगा दोस्तों बीच में मैंने वीडियोस डालना बंद कर दिया था, बट उसका रीज़न आप लोगों को नहीं पता। दोस्तों मेरे साथ कुछ बहुत ही बुरा हो गया था जो कि मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। अगर शायद आप चैनल पर चेक भी कर सकते हैं, मैंने इसके रिगार्डिंग एक वीडियो भी अपलोड की होगी। गाइस बहुत ही सारी प्रॉब्लम्स एक ही साथ दोस्तों मेरे ऊपर पड़ गई थी, मैं बता नहीं सकता दोस्तों मेरी क्या कंडीशन थी, मैं डिप्रेशन में पहुंच गया था। और अभी बहुत टाइम बाद दोस्तों मैं थोड़ा बहुत रिकवर होना शुरू हुआ हूँ। मैं दिल से प्रे करूँगा कि आप लोगों के साथ कभी ऐसा कुछ ना हो। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हैं हमने एक बॉक्स टाइप का बना लिया है। तो इस projector में हम दो स्पीकर लगाएंगे और एक ब्लूटूथ मॉड्यूल और ले लेना है और एक स्विच दोस्तों। तो एक छोटा एम्पलीफायर दोस्तों मैंने आपको काफी पिछली वीडियोस में बनाकर दिखा रखा है। I hope आपने वीडियो वो देख रखी होंगी। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखी है तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उनका लिंक दे दिया, आप वहां से जाकर इसके कनेक्शन इजिली सीख सकते हैं। बिकॉज इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ projector ही बनाएंगे, फालतू की चीजों में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों इस बॉक्स के अंदर मैंने फोन को अटकाने के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं लकड़ी का कुछ इस टाइप से फ्रेम सा बना दिया है। इस टाइप से आप भी बना सकते हैं, अपने फोन के साइज के हिसाब से ही बनाना देखकर बिल्कुल। तो इस projector के अंदर एक छोटी सी दिक्कत मैं आपको बता रहा हूँ। इस projector के अंदर जो फ्रेम आपने बनाया है सिर्फ उसी साइज का फोन आप यूज कर सकते हैं, बस एक छोटी सी दिक्कत यही रहेगी। बाकी आप लोग देख सकते हैं फोन कितने अच्छे से इसमें प्लेस हो गया है। तो अभी मैं इस projector को थोड़ा मेकअप वेकअप कर देता हूँ दोस्तों। अंदर की साइड जो है दोस्तों पूरा ब्लैक कर देना है ताकि कोई भी रिफ्लेक्शन ना हो या कोई भी दोस्तों जो अंदर हमने लिखे थे डायमेंशन वगैरह वो दिखे ना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा ब्लैक होने के बाद कुछ इस टाइप से दिख रहा है। और अंदर मैंने दोस्तों ब्लूटूथ मॉड्यूल भी यहाँ पर सेटअप कर दिया है, आप देख सकते हैं एम पी थ्री के लिए। तो ये केवल 10 वाट का सेटअप है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे की साइड हमने एक स्विच लगाया है जिसे हम चेक कर लेते हैं। तो इट इज़ वर्किंग गाइज, आप देख सकते हैं इसकी साउंड को। तो चलिए जल्दी से इस projector के अंदर अपना लेंस, स्पेशल लेंस को भी यहाँ पर फिट कर देते हैं। यहाँ पर आपको छोटा सा एक दोस्तों स्क्रू चाहिए होगा, देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से आपको इसको हैंग करने के लिए। तो यहाँ पर इस स्क्रू को दोस्तों यहाँ पर इंस्टेंट ग्लू की हेल्प से फिक्स कर देंगे ताकि ये इन फ्यूचर कभी टूटे ना इससे। तो अब चलिए जल्दी से इसे projector के ऊपर माउंट कर देते हैं। और माउंट करने के बाद दोस्तों फिक्स करने से पहले इसे एक बार आप चेक कर लेना, आगे पीछे इस टाइप से होना चाहिए ताकि इससे आप अपना फोकस एडजस्ट कर सकें वॉल के ऊपर। तो चलिए जल्दी से इसे इंस्टेंट ग्लू से आप पैक कर देते हैं क्योंकि मैंने यहाँ पर चेक कर लिया अपने लेंस को प्रॉपर तरीके से काम कर रहा था। तो दोस्तों अभी तक भी आपने इस वीडियो का अगर लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिए ताकि आने वाली वीडियोस फ्यूचर में दोस्तों आपको मिलती रहें इसी टाइप से और आप ऐसे ही कुछ ना कुछ नया सीखते रहें मेरे से। तो ये जो आप स्प्रे देख रहे हैं दोस्तों ये लाइकर है जो कि वुड के ऊपर दोस्तों काफ़ी अच्छा एक टेक्सचर ले आता है, गीला गीला कर देता है थोड़ा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कंप्लीट होने के बाद projector आप सामने देख सकते हैं दोस्तों कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है ना।
आप कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा लगा दोस्तों। मुझे तो पर्सनली ऐसा लग रहा है दोस्तों जैसे कि मार्केट से खरीद कर मैंने यहाँ रख दिया हो आपके सामने, बट दोस्तों ये मैंने बनाया है इसलिए हो सकता है कि मुझे ज़्यादा पसंद आ रहा हो। प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। तो मैंने इस projector पर 4K इसलिए लिखा है दोस्तों, किसी भी टाइप का आप इसमें फ़ोन यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों 4K आप फ़ोन यूज़ करेंगे तो 4K ही प्रोजेक्ट होगा। तो इसलिए दोस्तों ये 4K no doubt projector है और आप देख सकते हैं दोस्तों चारों तरफ से दोस्तों बढ़िया एकदम डिजाइन लग रहा है। तो टेस्ट करने से पहले ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, फोकस लेंस ये जो पीछे आगे मैं कर रहा हूँ दोस्तों, इससे आप अपना फोकस, वॉल फोकस जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। जो ब्लर वगैरह होगा हल्का फुल्का दोस्तों इसे क्लियर कर देगा। तो अपने वॉल के हिसाब से इसे फोकस कर सकते हैं। फोकस नहीं करोगे तो मूवी में जो हीरो होगा उसके मुंह पर ब्लर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको दोस्तों सिंपली इस बटन को ऑन कर लेना और स्पीकर को दोस्तों अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लेना है। और कनेक्ट करने के बाद दोस्तों जैसे ही कनेक्ट होगा आवाज़ आ जाएगी आपको। तो सिंपली इस फ़ोन को आपको इस projector के अंदर इस टाइप से डाल देना है। बस इसके बाद आपको एक छोटा सा काम करना होगा, इसे वॉल के सामने रखने के बाद दोस्तों कोल्ड ड्रिंक वगैरह पॉपकॉर्न वगैरह लेकर बैठ जाने और अपने मूवी को पूरी तरीके से एंजॉय करना है। चलिए अब टेस्ट कर लेते हैं। तो इस projector की लेंस में आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी क्लियर तरीके से आपको दिख रहा होगा कुछ चल रहा है। दोस्तों ये वॉल पर भी आपको ऐसे ही दिखेगा बिल्कुल क्लियर। तो कुछ इस टाइप से आपको सेटअप कर लेना है, एक ट्राइपॉड ले लेना है या फिर कुछ चीज़ ऐसी हो दोस्तों जो आप सामने से रख सको वॉल के, तो आप वो भी कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं सारी लाइट्स को ऑफ करके इसकी प्रोजेक्शन क्वालिटी और साउंड क्वालिटी आपको टेस्ट करा देता हूँ।
हट जाओ हट जाओ।
सो गाइस सामने वॉल पर जो वीडियो चल रही है दोस्तों इसी projector से प्रोजेक्शन हो रही है। सब कुछ ट्रांसपेरेंट रखा है आपके सामने से बनाया दोस्तों, आप देख सकते हैं। थोड़ा बहुत दोस्तों चारों कॉर्नर जो होते हैं दोस्तों उस पर ब्लर है थोड़ा बहुत, क्योंकि दोस्तों इतना ज़्यादा महंगा लेंस हमने नहीं यूज़ किया था, बहुत सस्ता लेंस था ये दोस्तों, पाँच सौ छः सौ रुपये में आया था ये लेंस। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ मुझे बिल्कुल भी मूवी देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, मैं फैमिली के साथ भी इजीली इंजॉय कर सकता हूँ इस projector के ऊपर। और जानते हो दोस्तों इस तरीके का कोई भी projector आप मार्केट में खरीदने चले गए तो दस हज़ार से लेके पचास हज़ार एक लाख तक का projector है, जो कि सेम क्वालिटी थोड़ा बहुत आगे पीछे होगा दोस्तों, यही लेंस लगे होते हैं सारे projector में। तो इतना ज़्यादा इन्वेस्ट करना इस चीज़ पर दोस्तों मेरे हिसाब से तो मनी वेस्ट है। तो आप इस टाइप से दोस्तों पाँच सौ छह सौ रुपये लगाकर अपना घर में ही homemade projector बना सकते हैं। आइडिया मैंने आपको दे दिया है।